Hey guys welcome back to the channel. तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे लेटेस्ट wwe अपडेट्स के बारे में, वीडियो एंड तक देखना। तो शुरुआत करते हैं best in the world CM Punk से। तो देखो cm punk ने wwe में अपना रिटर्न कर लिया, लेकिन जो cm punk फैंस को चाहिए था वो cm punk वापस नहीं आया, because cm punk का जो ओल्ड कैरेक्टर था, उनका बिहेवियर था, जो पाइप बॉम्ब वाले प्रोमो cm punk देते थे वो cm punk फैंस को पसंद था। लेकिन दोस्तों रो के अंदर cm punk ने जो प्रोमो सेगमेंट कट करा है वो काफी सारे फैंस को डिसअपॉइंट कर चुका है। फैंस को लगता है कि cm punk ने स्क्रिप्टेड wwe प्रोमो कट करा है रो के अंदर। एंड दोस्तों cm punk ने खुद बोला था कि वो यहाँ पर पैसे कमाने आए हैं, फ्रेंड्स बनाने नहीं आए। एंड दोस्तों cm punk अब अपने कैरेक्टर से आउट होकर कुछ भी नहीं करेंगे, जैसा ट्रिपल एच उन्हें बोलेंगे, जैसी स्क्रिप्ट होगी वैसा ही काम cm punk wwe में करेंगे, ताकि किसी तरह की कंट्रोवर्सी ना हो। एंड में भी ऐसा कॉन्ट्रैक्ट wwe ने cm punk के साथ करा है कि वो अपने कैरेक्टर से आउट होकर कुछ भी ना करे wwe में। तो हाँ दोस्तों, ये cm punk को लेकर सोशल मीडिया पर काफी ट्रेंड कर रहा है कि पीजी वाला cm punk वापस आया है, जिसे फैंस पसंद नहीं करते। बाकी दोस्तों आपको cm punk का रो के अंदर प्रोमो कैसा लगा कमेंट करके बताओ। एंड दोस्तों cm punk के इस टॉपिक पर एक डिटेल में वीडियो चैनल पर जरूर आएगी, तो हाँ अगर सब्सक्राइब नहीं करा है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लो। बात करते हैं नेक्स्ट अपडेट की, तो Randy Orton ने wwe में अपना रिटर्न कर लिया। रो के अंदर उन्होंने डोमिनिक मिस्टेरियो के साथ एक अच्छा मैच हमें दिया था। एंड दोस्तों Randy Orton ने अपने प्रोमो के अंदर रो में बोला था कि वो ब्लड लाइन के हर एक मेंबर को देखने वाले हैं, उनसे अपना हिसाब लेने वाले हैं, जिसके चलते Randy Orton का रिटर्न Smackdown के लिए wwe ने कंफर्म कर दिया है। और आने वाले Smackdown में Randy Orton अपना रिटर्न करेंगे, जिसके लिए wwe उन्हें एडवर्टाइज कर रही है। तो देखना होगा Randy Orton Smackdown में Solo Sikoa, Jimmy Uso and Paul Heyman से कैसे अपना रिवेंज लेते हैं, because roman reigns Royal Rumble तक Smackdown में नहीं आने वाले। तो देखना इंटरेस्टिंग होगा कि Randy Orton Smackdown में ब्लड लाइन के साथ क्या कुछ करने वाले हैं। बढ़ती है नेक्स्ट अपडेट की तरफ, तो भाई roman reigns and CM Punk के फ्यूचर मैच को लेकर बहुत बड़ी अपडेट है। स्पोर्ट्स इलस्ट्रेटेड ने अभी अपडेट दी है कि CM Punk and Roman Reigns के मैच को लेकर wwe ने ऑलरेडी प्लान बना लिया है, लेकिन ये मैच समर स्लैम या फिर रॉयल रंबल में नहीं होगा। ये मैच कभी ना कभी रेसलमेनिया जैसे बड़े स्टेज पर हो सकता है। एंड अभी के लिए cm punk की जो फर्स्ट फ्यूड होगी वो होगी सेथ फ्रीकिन रोलिंस के साथ। जी हाँ दोस्तों, अभी CM Punk and Seth Rollins की फ्यूड wwe करवाने वाली है, जिसके बीच ऑलरेडी wwe ने बो दिए हैं। तो देखना होगा कब तक इन दोनों का फेस टू फेस होता है एंड इनकी फ्यूड शुरू होती है। एंड दोस्तों, कल रो के एंड के बाद, ऑफ एयर के बाद CM Punk फैंस के साथ मिलते हैं एंड उनके साथ काफी सेल्फीज लेते हैं एंड इस तरह रो का एंड होता है। तो ये कुछ अपडेट थी CM Punk को लेकर। आपको CM Punk के रिटर्न पर कुछ कहना है, उनकी फ्यूड के बारे में जो भी आपके थॉट्स है कमेंट करके बता दो, वीडियो लाइक कर दो एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मैं मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।